मंत्र परिशत के मेरे साथ ही और जिनके नेतरुत्व में उर्जा सुरक्षा के ख्षेत्र में अनेक नए इनिसेटिव लिए जा रहे हैं से मेरे युवा साथ ही उर्जावान मंत्री स्यमान धर्मेंदर प्रदान जी स्री रविशंकर प्रशाद जी स्री मतिन दिर्मला जी बंगलादेश से आज विशेश रुप से पधारे हुए हमारे महवान स्रीमान नसूल हमिज जी केबिनेट सेक्रेटरी सी अजीत शेट स्री सहर अप्चंद्रा दिकेश तराफ श्री वियशोक श्री एके पुरवाहा श्री नरेंदर कुमार वर्मा उपस्तित सभी महानुभाव और नवजवान साथियो आज उर्जा संगम भी है और त्रिमेनी संगम भी है कि तीन महत्वपूर्ण इनिशेटीव जिनको हम गोर्डन जुबिली के रूप में बना रहे हैं ओएंजिसी विदेश लिमिटेट एंजिनियर्स इंडिया लिमिटेट एंड बरोनी रिफाइनरी लिमिटेट इन तीनों क्षेत्रों में गद पचांस वर्स में जिन जिन महानुभाव ने योगदान दिया है इस अभियान को आगे बढ़ाया है और भारत को उर्जा के ख्षेत्र में ताकत देने के लिए निरंतर प्रयास किया है मैं इन तीनों समस्थाओं से जुड़े सभी महानोभाव को रजाय से बहुत बहुत अभिरंदन करता हूं और मुझे विश्वास है कि जब हम गोल्डन जुबिलियर मना रहे हैं तब पीछे मूड करके वो कौन से हमारे कारिशाइली थी वो कौन से हमारे निरणय थे वो कौन से हमारा दर्शन था जिसके कारण हम आगे बढ़े वो कौन सी कमिया थी जिसके कारण अगर कोई कमी रह गई है तो वो क्या थी और अब जब पचास साल के टर्निंग पॉइंट पर खड़े हैं तब आने वाले पचास साल का हमारा लक्ष क्या होगा हमारा मार्ग क्या होगा हमारी सक्ति संचे के रास्ते क्या होगे और राश्ट को शक्तिवान बनाने के लिए हमारे पुर्शार्थ किस प्रकार का होगा, उसका भी आप लोग रोड में प्यार करोगे, इसका मुझे पूरा विश्वास है। करते हैं, उससे आज ये कुछ निकलता नहीं है, और इसलिए देश को अगर प्रग्रति करनी है, तो हर आइडिया को इंस्टिटूशलाइज करना होता है, और देश लंबे स्तर्शे तक स्थाई भाव से तब प्रग्रति करता है, जब उसका इंस्टिटूशनल मेकनिजम अध इसी व्यवस्ता हो, ताकि वो नित्य नूतन प्रयोग करता रहता हो, मैं समाजता हो, हमारे पास आने वाले युक के लिए भी नई व्यवस्ताओं के निर्माण के आवश्यक्ता है, और वर्तमान में जो व्यवस्ता हैं, जो इंस्टिटूशनल मेकनिजम है, उस आधुनिक बनाये जाए, नए इनोवर्शन कैसे किये जाए, यंग मैंड को कैसे इंकॉर्परेट किया जाए, और न सरफ भारत के सिमावों तक, लेकिन ग्लोबल परस्पेक्टिव में हम अपनी विकास की दिशा कैसे ताय करें, और उन लक्षों को कैसे पार करें, कैसे प् के बल देंगे , तो विश्वकी भारत के पास जो अपैक्षाएं हैं और दुनिया का one six population कि one six population, ये कहकर के नहीं रूख सकता, तक हमारी ये मुसीबत है, हमारी ये कठेनाए है, दुनिया के one six population का तो ये लक्ष रहना चाहिए कि विश्व का वन सिख्थ बोच हम अकेले अपने कंधों पर उठाएंगे और विश्व को सुक्सांति देने में हमारा भी कोई इनकोई सकारात्मक कॉंटिबिशन होगा ये ग्लोबल परस्पेक्टिव के साथ भारत ने अपने आपको सज्ज करना होगा भारत ने अपने आपको तयार करना ह होगा और मुझे विश्वास है कि जिस देश के पास 65 प्रतिशत जनसंख्या 35 साल से कम उमर की हो यंग मैंड जिसके पास हो अच्छे सपने देखने का जिन लोगों में सामर्थ हो ऐसी उर्जवान देश के लिए सपने देखना और सपने पूरा करना कठी नहीं होता है और मुझे विश्वास है कि आज जब हम इस महत्वपूर अउसर पर उर्जा संगम के समारों में मिले हैं तब कल आज और आने वाले कल का भी संगम हमारे मन मस्तीर हो ताकि हम नई उचाईयों को पार करने लिए विश्व के काम आने वाले भारत को तैयार करने में सफल हो सके और इस अर्थ में आज मुझे आज आज आपके बीच आने का सवभागी मेरा मैं आपको इसके लिए रजय से बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं और आपके आगे की आत्रा बहुत ही उत्तम तरीके से राश्ट के सेवा में काम आएगी ऐसा मुझे पुरा विश्वास है नई सरकार बनने के बाद नए कई इनिसिटिव लिए गए हैं हम जानते हैं कि अगर हमें विकास करना है अगर हमें ग्लोबल बेंचमार को एचिव करना है तो हमारे लिए उर्जा के क्षेत्र में सेल्फ सफिशन्ट होना बहुत अनिवार है हमें किसी क्षेत्र में भी ग्रोथ करना है उसकी पहली आवश्यक्ता होती है उर्जा आज टेक्नोलोजी ड्रीवन सुसाइटी है और जब टेक्नोलोजी ड्रीवन सुसाइटी है तो अगर उर्जा ने अपनी एहम भूमी का प्रस्थापित की है अगर उर्जा के स्रोत अलग अलग हो सकते हैं जो आज भी हमारे ध्यान में नहीं है वो भी सहे आने वाले दिनों में विश्व के सामने उजागर हो सकते हैं लेकिन पूरी मानव जात की विकास यात्रा को देखा जाए तो उर्जा का अपना एक स्थान है उर्जा एक प्रकार से विकास को उर्जा देने की ताकत बन जाती है और उस अर्थ में हमारे लिए उर्जा सुरक्षा यह आवशक्ता भी है हमारी जिम्मेवारी भी है और उस जिम्मेवारी को पूरा करने के दिशा में हमने कुछ कदम उठाने होगे पिछले दस महिनों में इस खेत्र में हमने रिफॉर्म के बल दिया है और रिफॉर्म को बल देने के कारण कई महत्वपूर्ण बाते सामने आई हैं हमारी यहां सामान नागरी की चिंता करना ही हमारा पहला इरादा रहता है हमारा मक्सद है कि देश की कॉमन में को कि अधिक से अधिक सरलता से लाप कैसे मिले कि अधिक सब्सीडी ट्रांसफर स्कीम कि दुनिया की सबसे बड़ी गैस सब्सीडी को ट्रांसफर करने की स्कीम में सिर्फ सो दिन के कालखंड में हमने सफलता पाई है और मैं मानता हूं कि एक तो किसी चीज में शुरू करना किसी चीज को एचू करना और किसी चीज को कि टाइम बाउन समय के रहते हुए पूरा करना इन तीनों तराजू से चीजों को तोलते हुए देखें तो मैं विभाग के सभी मित्रों को सचीव स्री को मंत्री स्री को और उनकी पूरी टीम को रजह से बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूं कि सो दिन के अल्प समय में कि दुनिया की सबसे बड़ी सबसीडी ट्रांसफर स्कीम 12 करोड लोगों को बैंक खाते में सीधी गैस सबसीडी पहुंचना यह छोटी काम नहीं है दुनिया का सबसे बड़ा काम यहां पूरा हुआ कि और जंधन एकाउंट जब खोल रहे थे तब तो कुछ लोग मजाग करने की हिम्बत करते थे लेकिंद अब नहीं करते हैं क्योंकि जंधन जंधन के लिए नहीं था जन शक्ति में परिवर्तित करने का प्रयास था और उर्जा शक्ति जोड़ने के प्रारम हमें करना था कोई कल्पना कर सकता है कि कि बेनिफिशेरी को सीधा लाप दे करके हमने कितना बड़ा लिकेज रोका है मैं विशेश करके पॉलिटिकल पंडितों से आगर करूंगा कि जना उसकी गहराई में जाए मैं अपनी तरफ से क्लेम करना नहीं चाहता हूँ आज जिस प्रस्टाचार से खिलाब लड़ने की बाते तो बहुत होती है लेकिन प्रस्टाचार से लड़ने के लिए इंस्टिटूशनल मेकेजिम मेकनिजम ट्रांस्परनंट मेकनिजम पॉलिशी ड्रिमन व्यवस्ताएं अगर निश्चित की जाएं तो हम लिकेजिज को रोक सकते हैं और यह उत्तम मुदाहरण केज ट्रांस्पर के द्वारा हमने सिद्ध किया है अब कितने सिलेंडर जाते थे अब कितने सिलेंडर जाते हैं इससे पता चड़ेगा पिछली बार हमने पारलामेंट में एक छोटा सा उनले किया था कि जिनको यह affordable है, इन्होंने subsidy क्यों लेनी चाहिए? क्या देश में ऐसे लोग नहीं निकल सकते हैं? कि जो कहें नहीं बेठीक है, अब तो इश्वय नहीं हमें बहुत दिया है, देश नहीं हमें बहुत दिया है, अब हमें gas cylinder के लिए subsidy की ज़रूप नहीं है. हम अपनी पसिने की कमाई से अपना खाना पका सकते हैं और अपना पेट भर सकते हैं. चोटा सा सपर्ष किया था विशे को, लेकिन उस सपर्ष को भी इस देश के करीब 2,80,000 लोगों ने सकारात्मक रिस्पॉन किया. और इस give it up movement में भागीदार हुए है. सवाल यह नहीं है कि 2,3,000,000 लोग इसमें जुड़े. सवाल यह है कि देश चलाना है तो देश भागीदारी करने को तयार होता है, देश का हर नागरी भागीदारी करने को तयार होता है, उनको आउसर देना चाहिए. देश के नागरीकों पर भरोसा करना चाहिए. हमारा सबसे बड़ी पहल यह है, कि हम इंतुस्तान के नागरीकों पर भरोसा करकर क्या आगे वढ़ना चाहते हैं. और आपको जानकर क्यानन्द होगा, कि समाज के एक वर्ग ने जिसने कहा, हम सबसेड़ी से गयस अब लेना नहीं चाहते हैं, हम अपना पैसा दे सकते हैं. करीब 2,80,000 से जादा लोगों ने इसका लाब दिया, एक प्रकार से देश को लाब दिया है, उससे कम से कम 100 करोड रुपय की बच्चत होगी हैं. ये 100 करोड रुपया किसी गाउं में सकूल बनाने के काम आएगा अगा नहीं आएगा, किसी गरीब का बच्चा बिमार होगा तो उसके काम आएगा अगा, जिसने भी ये काम किया है, उसने एक प्रकार से गरीबों की सेवा करने का काम किया है, और ये जो cylinder बचे हैं उस cylinder हो जह हम पैसे बचाना नहीं चाहते हैं हम इसको गरीबों तक पहुंचाना चाहते हैं ताकि आज वो धुए में चुला जलाते हुए जो मां परिशान रहती है उसको कोई राहत मिल जाए उसके बच्चों को आरोग्य का लाब मिल जाए गरीब के धक घर तक गैस का सिलिंडर कैसे पहुंचे इसका अमने भियान चला है और मैं आज विदिवत रुप से यह सफलता देख करके पहले तो हमने ऐसे ही कहा तक तो जरा कहें लेकिन जो रिस्पॉंच देश ने दिया है मैं उन दो लाग असी जार से अधिक लोगों ने इस काम को जिम्मा लिया मैं उनका आभार वेक्ते करता हूं अभिनंदन करता हूं और देश बास्यों को अपील करता हूं कि जिसके लिए भी यह संभव है अपनी जेव से अपना खाना पकाने की जिनकी ताकत है वो कृपा करके एक गैस सिलिंडर में सब्सीडी न ले देने का आएख आवन्द होता है देने का आएख संथोश होता है और जब आप गैस इलेंडर के इस अभसी नहीं करता हूं कि जब मैं मैं कि विचार कर रहा था तब मैंने डिपार्टमेंट को पूछा था कि पहले जांच करो भई मोदी के नाम का तो कोई सिलिंडर है नहीं नहीं कहीं पर मेरा सवभागे रहा कि मुझे कभी इस दुनिया से उलजना ही नहीं पड़ा है तो उसके कारण न कभी पहले लिया था न कभी आज है तो फिर मैं एक मॉरल ताकत से बोल सकता था हां भाई हम यह कर सकते हैं और मैं आज विजिवत रुप से देश्वास्वे से अपील करता हू कि अगर आपके पास इस देश ने जहां तक पहुंचाया है देश का योगदान है गरीब से गरीब का योगदान है आपको जहां पहुंचे हैं वहां पहुंचने में आपकी जेब पनने भरने में गरीब के पसीने की महक है आईए हम इस गीविट अप मुव्मेंट में जु जोड़ें, सामने से आफर करें, और इसमें भी नए नए लक्ष प्राप्त करके रेकोर्ड अस्टाब्स करें, मैं आपको भी स्वास दिलाता हूं, जो सिलिंडर आप सबसीडी छोड़ेंगे, वो हम गरीबों को पहुंचाएंगे, ये काम गरीबों के काम आएगा, हमने एक इनिसिट्व लिया है, फाइव केजी का सिलिंडर, जो विद्यार्थी है, अब उनको पूरा सिलिंडर लेकि क्या करेगा, वो बेचार एक कमर में रहता है, या तो कई नोकरी के लिए गये हुए लोग हैं, या जो गुमन जाती के लोग हैं, गरीब लोग हैं, एक जगा से प्रयास किया है, हमने एक ये भी काम किया, डीजन को डीरेगुलेट किया, और डीजन को डीरेगुलेट करने के कारण, रिफॉर्म के लिए महतोपूर मना जाता है, इंटरनेशनल दाम कम हुए थे, तो थोड़ी सुवीधा भी रही, लेकिन मार्केट को तय करने दोगर, को कि Global Markets के दबाव में हैं और मैंने देखा है कि देश ने सहस्ता से इसको स्विकार कर लिया है कभी दाम उपर जाते हैं कभी दाम नीचे जाते हैं लेकिन लोगों को मानूम है कि इसमें सरकार का कोई रोल नहीं है बाजार की जोस्तिति हैं मुझे के जूड़ के हैं तो भारत क नागरिक भी एक खड़िदार के रूप में भी Global Economic का हिस्सा बन करके अपनी जिम्मवारियों को निभाने के लिए तैयार हुआ है यह अपने आप में विकास की एक सकारत में दृष्य की रूप में मैं देख रहा हूं मैं देख रहा हूं कि उसका विलाफ होगा हमने एक और महतोपुन नेंडे किया जब उर्जा के शेत्रों में चर्चा करते हैं थो हमने सभी शेत्रों में प्रयास करना पड़े ऑइधनॉल के लिए पैट्रोल में उसको मिक्ष्ट करने लिए हमने इनिसेटिव लिया विदिवत रूप से लिया है हमारे गन्य की खेती करने वाले क किसान परेशान है क्योंकि उसकी लागत से चीनी की किबद कम हो रही है चीनी के कारखाने बंद हो रहे हैं अगर उसके लिए नवी वबस्ता जोड़ दी जाए अगर चीनी बनाने वाले चीनी उनके पास एक्सेस हैं उसके काम दाम तूट रहे हैं दुनिया में कोई इंपोर् इनल बनाईए कुछ मात्रा में इनल बनाईए उसको पैट्रोल में ब्लैंड कर दिया जाए किसी समय यह पैट्रोलियम लॉबी के माम ऐसा कहां जाता है इतनी पावर्फुल होती है को नेने नहीं कर सकता हमने नेने किया है यहां कई लोग बैटे होंगे साथ उनको अच्छ इनल के द्वारा हम उसकी बहुत बड़ी मदद कर रहे हैं हमारा जो सुगर सेक्टर है उसको ताकत देने का एक उत्तम राश्ता हमने किया है और पहले इतनल का मिनिमूम सपोर्ट प्राइस का निर्णे नहीं था उसका कोई प्राइस किमत पाई नहीं था हमने ताय कर दिया 48.50 पैसा तु 49.50 पैसा तक इसका रहेगा ताकि एक राज्य में एक भाव हो दूसरे राज्य में दूसरा हो उस्तिती खराब नहीं हो और उसके काण कोई भी कंपने डारेक ले सकती है कोई टेंडर प्रोसेस में जाना नहीं पड़ेगा मार्केट रेट फिस्ट कर दिया है मैं समझता हूँ कि उसके प्रकारान भी एक और लाभ होगा और एक काम हमने इनिसेटिव लेने के लिए राज्यों से अगर किया है जिंजिर राज्यों में बंजर भूमी है जहां पर अन्य फसल की संभावना कम है वहां पर जेट्रोफा की खेती बहुत अच्छी हो सकती है जेट्रोफा की प्रदावर अच्छी हो सकती है और जेट्रोफा जैसे है कि वो तिल हैं जिसमें से खाध्यत तेल नहीं निकलता है लेकिन उइल मिलता है उसको बढ़ावा देना और उसको बायो डीजल के रूप में डेवलब कर रहा है और जितनी मात्रा में हम बावी डिजल को मार्केट में लाएंगे, हमारा किसान जो खेत में पंप चलाता है या ट्रेक्टर चलाता है, उसको भी उसके करण लाब होगा, गरीब आदमी को किस प्रकार से लाब हो, उस पर बल देने का हमारा प्यास है, देश में अगर हमें विकास करना है, तो भारत का पस्चीमी छोड का विकास हो, तो देश का विकास कभी संबाव नहीं होगा, असंतुलित विकास भी कभी कभी विकास के लिए खुद समस्या बन जाता है, विकास संतुलित होना चाहिए, हर राज्यका 19-20 का फरक तो हम समझ सक सकते हैं, लेकिन 80-20 का फरक से देश नहीं चल सकता, और इसलिए पस्चीम में तो हमें economic activity दिखती है, लेकिन पूरब जहां सबसे जादा प्राकृतिक संपदा है, पूरी भारत पूरा, जहां पर समर्थ लोग है, उनकी शक्ति कम नहीं होती है, लेकिन उनको अवसर नहीं म बढ़ाना है, तो हमारा लक्षा है कि भारत का पूर्वी इलाका, चाहिए पूर्वी उत्तर प्रदेश हो, बिहार हो, उडिसा हो, असाम हो, प्रचिम मंगाल हो, नौर्थ इसके इलागे हो, जहां पर विकास की विपूल संभावना है, उस पर हमने बल देने का आग्रा है, सेकंड ग्रिल रिवलुशन की भूमी भी अगर बनेगी, तो पूर्वी भारत बनेगा है, मुझे साब दिखाई दे रहा है, जहां भी पूल मात्रा में पानी है, उसी प्रकार से अउद्यू की विकास में भी बड़ा कॉंटुबिशन करने की संभावना पूर्वी भारत मे पड़ी है, और इसके लिए, गैस ग्रीड नेटवर्ग उर्जा जरूरत है, अगर पतना के पास गैस पाइपलाइन से मिलेगा, तो पतना में उद्योग आएंगे, बिहार के उन शहरों में उद्योग जाएंगे, असाम में भी जाएंगे, पस्चिम मंगाल में भी और इसलिए हमने, गैस ग्रीड का, पाइपलाइन के नेटवर्ग का बहुत बढ़ा भ्यान उठाना हमने ताई किया है, और इतना ही नहीं, शहरों में, क्योंकि पॉलूशन, शहरों के पॉलूशन के बड़ी चर्चा है, और उसके लिए हमने ताई किया है, कि हम परिवारो में, पाइपलाइन से गैस का कनेक्शन दे, यह हम देना चाहते हैं, अब तक हिंदुस्तान में 27 लाग परिवारों के पास, पाइपलाइन से गैस कनेक्शन है, हम आने वाले चार साल में, यह संख्या एक करोड पहुंचाना चाहते है, एक करोड परिवारों, और पूरे पुर्वी भारत में भी उद्योग लगाने वाले लोग पहुंचेगे, अगर गैस उनको मिलता है तो उद्योग लगाने के लिए जाएंगे, और उर्जा की गारंटी होनी चाहिए, उसको लेकर कि हम आगे बढ़ना चाहते हैं। हमने इस शेत्र में विकास करना है तो स्कील डेवलप्मेंट में भी बल देना पड़ेगा। इस कारकम में विशेष रूप से IIT जेजी हमारी इंस्टिटूशन के स्टूडन्स को बुलाया है। हमारे लिए यह बहुत बड़ी चैलेंज है कि शेत्र में इनोवेशन कैसे करें। हम अभी भी पुराने धरे से चल रहे हैं। यह यंग मैंड की जरूरत है। और यंग मैंड का एक लाभ है वो बड़े साहसिक होते हैं। वो प्रयोक करने के लिए ताकत रखते हैं। जो अनुभव के किनारे पहुंचे वो 50 बार सोता है। करूँ या न करूँ करूँ या न करूँ अच्छा कबड़ी का खिलाडी भी रिटाइड होने के बाद जब कबड़ी के खेल देखने खड़ा होता है तो उसको भी डर रहता है। और इसलिए यंग माइंड जो जिसके रिस्क केपिसिटी बहुत होती है। ऐसे यंग माइंड को आज विशेश तुरु से बुलाया है। बैं आगरह करता हूं कि इस शेत्र में बहुत इनोवेशन की संभावना है। इनोवेशन को हम ईरजा के क्षेतर में किस प्रकार से हमारा वाइंड एप्लाइ करे। है भारत को हम उर्जा छोप्स हैत्र में कि सुरक्षित कैसे करे स्वावलceu मुट कैसे करे है उसका में पहली अब specific and development specific बनाना चाहते हैं रिक्वार्मेंट specific बनाना चाहते हैं हमने एक बार हिसाभ लगाया कि सिरफ हमारे petroleum sector में जो काम करते हैं जय से गैस की pipeline लगती है अब गैस की pipeline लगाने वाला वो पानी की pipeline लगाने वाला नहीं चल सकता उसके लिए एक स्पेशल स्कील चाहिए व्यक्ति वही होगा एक्स्ट्रा स्कील की आवशकता है वैल्यू एडिशन की आवशकता है हमने ऐसे ही सरसरी नेजर से देखा तो करीब करीब 136 चीजे ऐसी हाथ में आई कि जो फिल्ड लेवल पर फूट सोल्जर जो है उनके स्कील के लिए करने की आवशकता है हमने का अभियान चलाया है आने वाले दिनों में इन सभी सेक्टर्स में हम स्कील डवलप्मेंट को बल दें और सामान्य गरीब मजदूर भी है जो य वाइर्मेंट काम करेगा कि सोलार सेक्टर का उसका स्कील डवलप्मेंट होना चाहिए और इसलिए नए सिरे से सिलेबस बने नए सिरे से उनके लिए कहीं एक विक्ये दो विक्ये एक साल के दो साल के जो भी आवशक हो स्कील डवलप्मेंट मीशन के साथ जोड़ करके हम प के साथ मिलकर करेंगे तो human resource development ये भी हमारे लिए उतना ही आवश्यक हैं जिसको लेकर करके हम आगे बढ़ना चाहते हैं और मुझे विश्वास है कि आने वाले दिनों में एक प्रकार से innovation के लिए पूरा-पूरा आउसर उसी प्रकार से इसको भी पाने का आउसर 2022 में भारत की आजहादी के 75 साल हो रहे हैं देश आजहादी का अमृत पर्व बनाने वाला है जिन महापूरुश्व ने सपने देखे थे भारत को महान बनाने के और इसके लिए आजहादी के लिए अपने आपको बली चड़ा दिया था जवानी जेल में खपा दी थी अपने परिवारों को तबाह कर दिया था इसलिए कि हम आजहादी की सांस ले सके हम आजहाद भारत में पल बढ़ सके हम वो भागिसाली लोग हैं जो उनकी तपस्या और त्याक के कारण आज आजहादी का आनन लूट रहे हैं कि क्या हमारा जिम्मा नहीं है कि जिन देश के लिए इतना बलिदान दिया हम उनको कैसा भारत समर्पित करेंगे कि कैसा भारत देंगे 2022 जब्कि हंदस्तान के आजहादी के 75 साल है इस उर्जाक संगम में जो लोगा आये हैं मैं आप से आगरह करता हूं कि 2022 में जब देश आजहादी का अमरूत पर मनाए तब जाके शेतर में करीब करीब 77 परसेंट इंपोर्ट करते हैं ओल और गैस और पेट्रोलियम सेक्टर में है क्या आजादी के 2022 के परवपर अमुर्थ परवपर हम ये 57 77 में से कम से कम मैं ज्यादा नहीं कह रहा हूं 10 परसेंट इंपोर्ट कम करेंगे हम उतना 10 परसेंट ग्रोथ करेंगे स्वावलंभी बनेंगे ये सपना लेकर कि आज हम जब 50 सब मना रहा है जा सकते हैं क्या एक बार हम 2022 में 10% इंपोर्ट कमी करने में सफल हो जाते हैं 10% ग्रोथ सतत करकर के हम उस मुचाई को पार कर सकते हैं तो मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं कि 2030 में हम ये इंपोर्ट को 50% ला सकते हैं लेकिन पहला ही पहला ब्रेक्थ्रू होता है फर्स ब्रेक्थ्रू और मैं मानता हूं आजादी के दिवानों से बड़ी प्रेणा क्या हो सकती है आजादी के लिए मरने मिटने वालों को याद करके करें कि मैं इस शेत्र में काम कर रहा हूं मैं मेरे देश को ये देख करके रहूंगा आने वाले पांच साल साल मेरे पास है मैं पूरी ताकट लगा दूंगा और मदेश में यह स्तिधी पादा करूंगा यह सपने हम देखें कितने एक शेत्रों में इनिसेटिव लिए हैं हम मेगावट से बाहर नहीं निकलते हम गीगावट की चर्चा करने लगे हैं हांडिट गीगावट सोलार एंडरजी सिक्सी गावट रिन्यूबल एनर्जी वीन एनर्जी की दिशा में जाना यह अपने आप में बहुत बड़े सपने हमने जेखें इन सप्रों से आगे बढ़ेंगे हमारे इंपर्ट कम होगा और टैन परसंट ग्रोथ वो तो हमारी रिक् पुरा कर सकेंगे और मैं चाहूँगा कि उसके लिए हम प्रयास करें एक समय की मांग है समय की मांग यह है कि हमारी उर्जाक्षेतर की जितनी कंपनियां है गवर्मेंट प्यूज हो या प्राविट कंपनियों हो हम भारत के दाएरे में ही अपने कारोबार को चला करके गु कि जल्द से जल्द वो मल्टीनेशनल बने हैं क्योंकि उर्जा का पूरा एक ग्लोबल मार्केट बना हुआ है कि एक मैं देख रहा हूं कि इन दुनों एनर्जी डिप्लोमसी एक नया क्षेत्र उभर गया है कि वाइस्विक समंदों में एनर्जी डिप्लोमसी एक रिक्वार्मेंट बन गई है हमारी कंपनिया जितनी मल्टीनेशनल बनेगी उतना मैं समझता हूं इस खेत्र में हम अपनी पहुंच बना पाएंगे अपनी जगा बना पाएंगे उसी प्रकार से उर्जा के खेत्र में इंडिया और मिडल इस इंडिया और सेंट्रल एशिया इंडिया और साउथ एशिया कोरिडोर बनाना और उसको गती देना हमारे लिए बहुत आवश्यक है आने वाले दिनों में इस खेत्र में काम करने वाले हमारे सभी महनुभाव इ कुछ ऐसे अंशुय क्षेत्र हैं जिसमें हम अपना पैर प्रसार सकते हैं कि नौर्थ अमेरिका और आफरिका में गैस पोजिशन ही हम स्थापीद कर सकते हैं क्या मुझे विश्वास है कि अगर इन सपनों को ले करके हम अगर आगे बढ़ते हैं उसी प्रकार्थ हमारे जो ब फिल देंगे तो में समझता हूं कि हम इन चीजों को पार कर सकते हैं और यह बात निश्चिद है कि उरजवान भारत ही विश्व को नई उर्जा दे सकता है कि अगर भारत उरजवान बनेगा तो विश्व को नई उरजा मिलने के संभावना है कि one six population के नाते दुनिया हमारे लिए क्या करती है उन सपनों से भार निकल गए हम विश्व के लिए क्या कर सकते हैं ये सपने देख करके चलेंगे तो देश का अपने आप भला होगा मैं फिर एक बार इन तीनव संस्ताओं को बहुत कुछ शुप कामनाई देता हूँ विभा के सभी साथियों को उनके एच्चुमेंड के लिए रदय से भिनेंदन करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद